हेलो फ्रेंड्स, आज सुबह से ही बारिश हो रही थी। बारिश और बारिश में पकौड़े ना खाया जाए तो क्या बात है। मैं भी फटाफट छत पे गई। छत पे मैंने देखा अरबी के पत्ते हो रखे थे। हमारे यहाँ इसको अरबी के पत्ते बोलते हैं। आप भी मुझे कमेंट करके बताइएगा इसे क्या कहा जाता है। मैं फटाफट ऊपर से लेके आई और इनको अच्छे से मैंने वॉश किया। एक एक पत्ते को अच्छे से वॉश किया और इसके जो भी एक्स्ट्रा साइड्स थे उनको मैंने निकाल लिया।
वैसे मैंने इन पत्तों को दो पानी से धुल लिया था। वैसे भी मैं छत पर से लेके आई थी तो ज़्यादा ये पत्ते गंदे नहीं थे। अगर आप मार्केट से परचेज़ करते हैं तो इसको three to four time wash कर लीजिए। और ये देखिए मेरे पत्ते धुल चुके थे। मैं फटाफट इसके मसाले की तैयारी करने लगी। इसके मसाले में ग्रीन चिली, गार्लिक और ये पुदीना, थोड़ा सा जीरा और इन सबको मैंने बारीक पीस लिया। लाइट सुबह से ही नहीं थी, लाइट बारिश की वजह से, तो मैंने सिलबट्टे पे इन सबको पीसा। इसी बहाने हाथों की एक्सरसाइज भी हो गई। मैंने ग्रीन चिली का यूज़ ज़्यादा किया था। आप अपने अकॉर्डिंग पे ग्रीन चिली डालिए। एक्चुअली हम तीखा खाते हैं, इस वजह से मैंने ग्रीन चिली ज़्यादा ही लिया था। लास्ट में मैं इसमें प्याज भी, प्याज एक प्याज पीस लूँगी। प्याज से पकौड़े थोड़े से सॉफ्ट बनते हैं और जल्दी गल जाते हैं। ये देखिए सारे मसाले मैंने पीस लिए। फटाफट मैं फिर एक
इन सबको कलेक्ट कर लेंगे और इतने में मैं फिर बेसन का घोल तैयार करेंगे। बेसन के घोल में हल्दी, नमक, किचन किंग और मसाले जो पीसे थे हम वो डाल देंगे और साथ में हींग पाउडर भी डाल देंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे। हमें घोल को ज़्यादा पतला नहीं करना है, थोड़ा गाढ़ा ही रखना है और आमचूर पाउडर ज़रूर डालें ताकि गले में ये इचिंग ना करे। और मैंने थोड़ा सा नींबू का रस भी डाल दिया है और बेसन को अच्छे से घोलने के बाद मैं एक थाली पे ही, वैसे तो मैं काउंटर पे कर लेती हूँ लेकिन काउंटर गंदा ना हो इसलिए मैंने एक थाली ले लिया है। थाली पर मैंने सबसे बड़े पत्ते पे, पत्ते पर अच्छे से बेसन का घोल लगाया है। उसके ऊपर एक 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 पत्ता करके मैं रखती चली गई। ऐसे करके मैंने दस पत्ते रखे हैं और जब दस पत्ते हो गए हैं तो मैंने इनको दोनों किनारे से मोड़ करके, दोनों किनारे से पहले मोड़ा, उसके बाद में इसको ऐसे राउंड राउंड करती चली गई। पत्तों को लपेटने के बाद आप जिस तरफ से पत्तों की एंडिंग हुई है उसी तरफ से उसको नीचे की तरफ करके रखें। इससे क्या होंगे, आपके पत्ते जो हैं वो खुलेंगे नहीं। और कढ़ाई में मैंने पानी डाला, पानी में थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल डाला और इसके ऊपर प्लेट रख दी। प्लेट प्लेट में इन्हें स्टीम लगाने के लिए रख दीजिए और इसको इस तरह से कुछ ढक के रख दीजिए। 10 से 15 मिनट लगता है इनको पकने में। आप चाकू की हेल्प से आप देख लीजिए ये हुआ है नहीं। अगर ये नहीं हुआ रहेगा तो चाकू में चिपक जाएगा। फिर फटाफट इनको ठंडा करके ऐसे शेप में काट लीजिए। अब या तो आप इसको ऐसे ही स्टीम में खाइए या फिर इसको फ्राई कर लीजिए। आप फ्राई करने के लिए भी आप ज़्यादा नहीं, आप सेलो फ्राई कर सकते हैं। मैंने तो वैसे इनको सेलो फ्राई ही किया है। अरबी के पत्ते के पकौड़े को अरबी और भी कई नाम से जाने जाते हैं। इन्हें rikvach, patra या पतौड़ के नाम से भी जाना जाता है। आप भी कमेंट करके बताइए कि आप इसे आप इसे किस नाम से। Thank you for watch.